यहां पे हम सभी लोगों का mathematics के solution में यहां पे हम डिसकस करते हैं G, S, E, C, L, J, E की mathematics को differential equation discuss कर रहे थे हम लोग differential equation का यह हमारा third video है एक video में मैं एक question discuss करता हूँ, थोड़ा time का shortage भी है, दूसरे videos भी आ जाते हैं, बीच-बीच में आपके दूसरे request भी आते रहते हैं उस चक्कर में videos नहीं बन पाते हैं, बट hopes हो कि आप लोगों की पढ़ाई प्रॉपर चल रही होगी, आप लोगोंने mathematics को खतम कर लिया होगा, gate की mathematics solve कर लिए वही सारी चीज़े यहां पर भी है, अगर पहली बार देख रहे हैं तो यह सारे platform है, जहां पर आप मुझसे जूड़ सकते हैं, PDF के लिए आपको telegram channel join कर लेना है, आप में से काफी सारे लोग computer की बात भी कर रहे हैं कि computer कुछ बताएए, मैं देखता हूँ, जितना possible हो सकता है, जिस points पर हो सकता है, जहां से आपका math बढ़ाया जा सकता है, मैं अपने तरफ से try करूँगा कि वो सारे input आपको दे पाऊँ, तो यह जो question है, अब यह जो question आपको दिया गया, partial differential equation, अब इस type के question को अगर आप traditionally solve करते हों, तो आपका बहुत time जाएगा इसको solve करने में, तो इस type के जो भी questions होते हैं, उनको solve करने का एक simple तरीका यह होता है, अगर आपका objective exam है, तो ही यह तरीका काम आएगा, option satisfy करने का, और जो आपका द दो arbitrary constant वहाँ पर रहते हैं, दो arbitrary constant क्यों, क्योंकि यहाँ पर partial differentiation है, दो का, तो दो no arbitrary constant के आपके value find out करनी होती है, फिर substitute करना होता है, यह पूरा process होता है, और इसमें तो यहाँ पर आप देखोगे कि एक variable और दिया हुआ है, तो एक problem और आएगा, कि जब आप substitute करोगे, तो यहाँ पर double differentiation भी आएगा, तो इस तरीके से काफी lengthy हो जाएगा, यह problem, तो एक short तरीका यह है, जैसे मैं आपको कहा कि option satisfy करा लेना, इस type questions जहाँ भी आएं, सबसे आसान तरीका होता है, option satisfy करना, अब option satisfy में भी दो तरीके होते हैं, कि आप blindly जा रहो, एक तरीका यह होता है, क अब से आसान तरीका होता है, option satisfy कराना, ठीक है, तो option satisfy कराने के लिए, या तो आप ऐसे देख सकते हैं, इसको इधर ला लीजिए, आप देख लो, del z by del y के जगा पर क्या होना चाहिए, और यहाँ पर del z by del x के जगा पर क्या होना चाहिए, simple तरीका, तो यहाँ पर आपको द तो यह बाला option सही है, अभी के लिए मैं इसको satisfy करा देता हूँ, आप cross check कर सकते हूँ, दोनों को satisfy कराके, दोनों में satisfy करेगा, तो यहाँ पर आपको function दिया गया है, z is equal to k e to the power x plus k by 2 e to the power 2 y plus c यह दिया गया है, यहाँ पर आपको क्या find out करना है, एक बार आपको find out करना है, del z by del y, equal to kya हो जाएगा, partial differentiation आप सभी को पता है, कि जिस variable के respect में हम इसको differentiate करते हैं, उसके अलामा जितने भी variables महाँ पर present हैं, उसको constant assume करके चलते हैं, और constant हो गए, तो उनका differentiation क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, मैं यह कहना चाहरा हूँ, कि यह constant assume करके चलेंगे, इसका भी 0 हो जाएगा, और यह तो c तो already constant है, तो इसका भी 0 हो जाएगा, बचा कौन सा यह बचा, तो इसका क्या हो जाएगा, k by 2 multiply e to the power 2y, और 2y का करोगे तो क्या हो जाएगा, multiply 2 से 2 cancel out हो जाएगा, तो very simple यह हो जाएगा, k e to the power 2y, यह आपका equation एक आ गया, एक बार आपको differentiate करना ह है, किसके respect में, with respect to x, तो del z by del x is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप देखो, यह बाला function है, आप यहाँ पर y बाला term 0 हो जाएगा, क्योंकि partial differentiation है, partial differentiation में, जिसके respect में करते हैं, वो variable तो ठीक है, बाकी को हम constant जूम करके चलते हैं, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, तो यह very simple k to the power e to the power x रहेगा, k into e to the power x रहेगा, बाकी सारी term तो क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, तो very simple is that, यह equation number आपका 2 हो गया, अब इन दोनों को आप simply इसमें substitute कर दीजिए, तो del x by del y is equal to क्या है, del x y by e to the power 2y multiply e to the power x है, minus del z by del x is equal to क्या है, del z by del x आपने अभी निकाल ला है, क्या है k e to the power x multiply e to the power 2y is equal to 0, satisfy हो रहा है, यह से cancel हो गया, is equal to 0 हो गया, तो केवल एक option, fourth one is satisfied equation, तो option आपका मिल जाएगा, fourth, traditional तरीके से भी आप find out कर सकते हो, बढ़ टेडिशनल तरीके से find out करने में, आपका इतना time चला जाएगा, कि उस time में आप दूसरे 10 से 12 questions solve कर लोगे, तो ज यहाँ पर compare कर लें, ठीक है, very simple is that, दूसरा तरीका भी है, इसका variable separable से भी इसको आप find out कर सकते हो, बट ठीक है, वो सारी चीज़ें हमको assume करके, फिर variable separate करना पड़ेगा, तो वो सब करने की ज़रूद है नहीं, simply that, कि हम इसको satisfy करा लेते हैं, तो option D है, और आपको चीज़े के बारे में, तो मैं देखता हूँ कि previous year के कितने computer question collect हो पाएंगे, जितने भी collect हो पाएंगे different exams के मैं कोसिस करूँगा, कि वो सारे questions आपको करा दूँ, ताकि आपको एक idea है कि किस टाइप के computer question पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर इस वीडियो को खतम करते हैं, that's it, चले मिल नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, all the best, good luck